Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ मैं। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ, आज मैं पिक अ कार्ड रीडिंग कर रही हूँ। आप लोगों की डिमांड है कि मैं पिक अ कार्ड रीडिंग भी करूँ। वैसे थोड़ा टाइम की कमी है मेरे पास, मेरे और भी बहुत सारे काम हैं। और जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ ये बात भी शेयर करी है कि मैं बच्चों को पढ़ाती भी हूँ, मैं एक टीचर हूँ, मेरा खुद का एक इंस्टीट्यूट है जहाँ पर मैं बच्चों को कोचिंग प्रोवाइड करती हूँ बीसीए और एमसीए स्टूडेंट्स के लिए। और यहाँ पर फिर वक्त निकालना pick a card reading, it is not possible for me to all the time, लेकिन कभी-कभी ठीक है। और Full moon आ रहा है गाइस, दस तारीख को Full moon है, तो मैं यहाँ पर पता लगाऊंगी कि ये Full moon आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ पर क्या प्रभाव डालने वाला है, क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे Full moon के आने से अपनी लाइफ, आपकी लाइफ में, और क्या चीज़ें आप अट्रैक्ट कर रहे हो। अगर आप एक स्पिरिचुअल जर्नी में हैं तो फिर तो ये रीडिंग आपको हंड्रेड परसेंट देखनी है, क्योंकि जो लोग डिवाइन जर्नी फॉलो कर रहे होते हैं तो Full moon और न्यू मून पर कुछ ना कुछ ऐसी वाइब्रेशन, कुछ ना कुछ ऐसी एनर्जी गेट करते हैं जो आपकी जर्नी के लिए, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। तो वो क्या ऐसी एनर्जी है जो आपको मिल सकती है Full moon के आने से, तो ये सारी बातें इस रीडिंग के थ्रू पता लगाएंगे। और बीच बीच में मैं पिक अ कार्ड रीडिंग कर दिया करूँगी आपके लिए अगर मुझे टाइम मिलेगा। और कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर काम हो रहा है गाइस, तो जैसे ही फ्री हो जाऊंगी फिर तो डेली एक रीडिंग तो पिक अ कार्ड आएगी ही आएगी आप लोगों के लिए। चलिए अब रीडिंग को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और ये रीडिंग टाइमलेस भी है, तो आप इस रीडिंग को कभी भी देख सकते हैं। जब भी आप यहाँ तक पहुँच गए आप देखिए आराम से, हो सकता है कि ये रीडिंग आपके लिए कुछ मैसेज लेकर आ रही है, ठीक है। तो यह है पाइल वन और यह है पाइल टू। इन दोनों कार्ड के पीछे एक मैसेज भी है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी जब मैं आप, आपकी रीडिंग शुरू करूंगी। फिलहाल आप ध्यान से कार्ड को देख लें। ये है पाइल वन के लिए कार्ड, ग्रुप नंबर वन के लिए कार्ड है। ये डार्क ब्लू कलर का कार्ड है जिस पे स्टार बने हुए हैं, ठीक है। तो अगर ये वाला कार्ड आपको अट्रैक्ट कर रहा है बहुत ज़्यादा तो आप पाइल वन सेलेक्ट करना, ठीक है। फिर ग्रुप वन आपके लिए है, ध्यान से देख लें आप इस कार्ड को। एंड पाइल टू के लिए यहाँ पर है ये वाला कार्ड, इस पे एक आई बनी हुई है, इसमें यूनिवर्स की इमेज दिख रही है और यस पूरी गैलेक्सी है यहाँ पे, जिसमें ये भी डार्क कलर, लेकिन इसमें वाइट कलर है, लाइट पिंक भी है, ग्रीन कलर भी है और स्टार भी है। स्पेशली यहाँ पर एक स्टार है जो बहुत ज़्यादा चमक रहा है, ठीक है। तो अगर ये वाला कार्ड आपको अट्रैक्ट कर रहा है तो पाइल टू आपके लिए है। बहुत ही ध्यान से सोच समझ कर गाइस एक पाइल आप सिलेक्ट कर लीजिए, देन मैं आपको आपकी रीडिंग पर मिलूंगी, ठीक है। यह है पाइल टू के लिए, ग्रुप नंबर टू।
आई होप कि आपने अब एक पाइल सिलेक्ट कर लिया होगा। तो अब मैं पाइल वन से स्टार्ट कर रही हूँ आपकी रीडिंग और देख लेते हैं क्या आता है। Hello group one, let's see your reading. देखते हैं आपकी रीडिंग में क्या आएगा। अच्छा, आपके लिए मैसेज है सरेंडर। सरेंडर मैसेज आया गाइज आपके लिए। हो सकता है कि आपको ट्रिपल थ्री नंबर दिख रहा हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर जब ट्रिपल थ्री एंजल नंबर हमें दिखता है तो हमें सच में सरेंडर करने की ज़रूरत है, एंजल पर ट्रस्ट करने की ज़रूरत है। आपको आउटकम के बारे में अब ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज यू ऑलरेडी um, आपने बहुत कुछ कर दिया है। You did a lot of efforts, lot of work, and now you need to surrender all your concern. And आपको कोई आउटपुट क्या आएगा, कितना सही आएगा, कितना आपके फेवर में होगा, इस तरह से सोचने की ज़रूरत नहीं है। आपके कर्मों के अकॉर्डिंग आपने जैसे भी कर्म किए हैं, जितना डेडिकेशन के साथ काम किया है, उसी के अकॉर्डिंग आपको आपका आउटकम मिलेगा। Just be with life in the present moment. अब डिवाइन आपसे कह रहे हैं आप अपना सारा कंसर्न, ठीक है, सरेंडर कर दीजिए और अपने प्रेजेंट मोमेंट में जीना सीखिए, ठीक है। ये मैसेज आपके लिए यहाँ पर यूनिवर्स लेकर आए हैं। अब देख लेते हैं कि आपके लिए ये Full moon और क्या लेकर आएगा आपकी लाइफ में, ठीक है। तो सबसे पहले टैरो से ही स्टार्ट करेंगे गाइस, हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। या आपको कुछ चीज़ें सच में ही ना, अम, छोड़नी पड़ेंगी, लेट गो करना सीखना पड़ेगा, सरेंडर करना पड़ेगा। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस साइन दिखा मुझे अभी तक यहाँ। Knight of Wands, Aries, Leo and Sagittarius. Page of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. The Sun, Leo. And we have Knight of Pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn. एक कार्ड मैं और लेना चाहूंगी। Oh wow, the Fool, Aquarius. यहाँ पे Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius और टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न दिख रहा है। वाटर साइन अभी तक तो नहीं दिखा मुझे। ओके, टॉरस बहुत स्ट्रांग दिख रहा है यहाँ पर और लियो, लियो और टॉरस एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। इसके बाद यहाँ पर एयर, फायर और अर्थ एनर्जी तो है ही, ठीक है। और कार्ड देख लेते हैं और हमें क्या पता चलेगा। And sorry for the noise guys, ये जो पीछे से बैकग्राउंड से जो आवाज़ आ रही है इसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकती।
और रीडिंग को लेट भी नहीं कर सकती कि पहले इनका काम ख़त्म हो जाए तो तब मैं रीडिंग करूँ, फिर काफ़ी लेट हो जाएगा। चलिए और देख लेते हैं। Nine of swords, we have two of swords. Swords की एनर्जी सबसे ज़्यादा है तो मुझे लगता है कि यहाँ पर जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस बहुत स्ट्रांग है। डेविल, कैप्रिकॉन, टॉरस और कैप्रिकॉन, लियो बहुत ही ज़्यादा। ओ वाओ, वी हैव सन के नीचे sun, two times sun. Okay, interesting. तभी तो डिवाइन कह रहे हैं आपसे, आप सरेंडर कर दीजिए, सन आने वाला है आपकी लाइफ में, खुशियाँ आने वाली है आपकी लाइफ में, तभी कह रहे हैं काम करते रहो बराबर, लेकिन टेंशन फ्री होकर करो अब, क्योंकि ओवरऑल आपकी लाइफ में सन आ रहा है, आपकी लाइफ में जजमेंट आ रही है। और आप देख सकते हैं ये रीडिंग कितनी इंटरेस्टिंग बन गई है। दी हेरोफेंट यहाँ से बॉटम ऑफ द डेक से है और देखो यहाँ से भी ना हेरोफेंट का ही कार्ड था, दोनों बार हेरोफेंट्स के कार्ड आ गए हैं दोनों डेक से। चलिए अब मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ आपकी। जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पर लियो तो बहुत ही स्ट्रांग है, अदरवाइज टॉरस बहुत स्ट्रांग है, कैप्रिकॉन बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पर, यहाँ पर है स्कॉर्पियो, एक्वेरियस, सैजिटेरियस, ठीक है, Aquarius, Leo, Capricorn, Taurus, Scorpio, Sagittarius और मे बी एरीज, ठीक है। ये साइन मुझको यहाँ पे बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं गाइस, तो मैं यही साइन बोलूँगी। अब मैं आपको रीडिंग बता देती हूँ। आपको ना गाइस बहुत हद तक अपना, अपने माइंड को ना टेंशन फ्री करने की ज़रूरत है, क्योंकि और मुझे लगता है कि जल्दी आप ये टेंशन फ्री हो भी जाएँगे, क्योंकि जिस तरीके से आप हार्ड वर्क कर रहे हैं, पूरे डेडिकेशन के साथ अच्छा काम कर रहे हैं, तभी शायद डिवाइन आपको बोल रहे हैं कि आप सरेंडर कर दो, आउटकम की टेंशन ना करिए और अपने प्रेजेंट मोमेंट में जीना शुरू कर दीजिए, ठीक है। इस तरीके की वाइब्स यहाँ पर क्लियर दिख रही हैं। हो सकता है कि आपका कोई ऑनलाइन बिजनेस है, हो सकता है कि आप या तो फिर आप किसी कंपनी में you know work from home करते हैं, ऑनलाइन ही काम करते हैं, या तो ये हो सकता है। अदरवाइज तो मुझे आपका कुछ ना कुछ ऑनलाइन बिजनेस दिख रहा है। आपकी लाइफ में स्पीड में चेंज आने वाला है, आप डेवल एनर्जी से बाहर निकलने वाले हैं। अपने आप को काफ़ी हद तक आपके अंदर एक जुनून तो मुझे दिखता है कि आप अपने काम को लेकर बहुत ज़्यादा कंसर्न रख लेते हैं, टेंशन भी ले लेते हैं, लेकिन टेंशन और कंसर्न रखने से कुछ नहीं होने वाला है। आपको फुल ऑफ पॉजिटिविटी के साथ काम करना है, आपको यही विश्वास रखना है कि आप केपेबल हैं और आप हर एक चीज़ अचीव कर सकते हैं अपनी लाइफ में। और आप एक न्यू बिगिनिंग अट्रैक्ट कर रहे हैं और जल्दी ही आपकी लाइफ में ये हैप्पीनेस, अबंडेंस, जॉय आने वाला है, ठीक है। बिग सन आने वाला है, रेनबो आने वाला है, खुशियाँ आने वाली है। कुछ के लिए तो गाइस सच में ये एक ब्लेसिंग है कि आपकी शादी के चांसेस मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं। आपके पार्टनर हो सकता है जिनको आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो आपसे एज में छोटे होंगे, लेकिन ये पर्सन बहुत अच्छी हाइट है इनकी, अच्छा फिजिक्स है, ठीक है, अच्छी बॉडी शेप है और काफ़ी फिट पर्सन है ये। और ये पर्सन भी काफ़ी ज़्यादा खुले विचारों के हैं, अच्छे विचारों के हैं, ठीक है। तो इनके साथ आपकी कंपैटिबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है। आपने काफ़ी डिले देख लिया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग देख लिया अपनी लाइफ में, और टावर मोमेंट तो बहुत आते जाते रहे हैं आपकी ज़िंदगी में, लेकिन अब मुझे लगता है कि काफ़ी हार्ड वर्क आपने कर लिया अपनी लाइफ में और अब आपको थोड़ा रिलैक्स करने की ज़रूरत है, प्रेजेंट मोमेंट में जीने की ज़रूरत है, खुशियाँ मनाने की ज़रूरत है, सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है और टेंशन फ्री होने की ज़रूरत है। कुछ के लिए मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपके घर में बेबी आने वाला है, ठीक है। लेकिन गाइज अभी भी बेबी की खुशियाँ भी आ रही हैं, लेकिन फिर भी अभी आपके जो सारे के सारे जो कंसर्न है वो ख़त्म नहीं हुए हैं और जो चीज़ें आपके आउट ऑफ कंट्रोल है उन्हें आप ख़त्म भी नहीं कर सकते हैं। तो आपको जजमेंट का वेट करना है। डिवाइन आपके साथ कुछ ना कुछ इंसाफ करेंगे। अगर आपकी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, आप अगर प्रेग्नेंट हैं, आपके बच्चे या अगर हैं अगर अभी अभी, ठीक है, और आप तब भी सफ़र कर रहे हैं, चाहे आप लड़का हैं लड़की हैं, don't worry. देखो जो भी है आपको फीचर्स दिखने शुरू हो जाएंगे वाइट कलर के, जो कि एक साइन है कि डिवाइन आपके साथ हैं। वो आपको जल्दी ही अपनी जजमेंट भी देंगे, आपको इस तूफान से बाहर निकालेंगे, ठीक है। आपको बिल्कुल विश्वास रखना है इस तरीके से डिवाइन पर। मैनिफेस्ट करिए, प्रार्थना करिए अपनी लाइफ को अच्छा बनाने के लिए ताकि आपको इंसाफ मिले, क्योंकि मुझे लग रहा है कि आप जो भी यहाँ मैरिड हैं वो थोड़ा सा परेशान है अपनी ज़िंदगी में और आप और आपके बच्चे दोनों ही आ, सफ़र कर रहे हैं, ठीक है, अपने पार्टनर की वजह से। तो it's okay. आपको करना क्या है, टेंशन फ्री होना है, because ये आपकी मेंटल हेल्थ के लिए ठीक रहेगा। अगर आप टेंशन लेंगे तो आप स्ट्रेस होगा और फिर आपके बेबी के लिए ये अच्छा नहीं होगा। तो प्लीज़ टेंशन फ्री हो जाइए और एफर्मेशन मैनिफेस्टेशन करते रहिए, डिवाइन से जजमेंट मांगते रहिए, जस्टिस मांगते रहिए, ठीक है, वो आपको हंड्रेड परसेंट देंगे। बाकी तो गाइज अगर आप मैरिड नहीं हैं तो यस, आपकी लाइफ में बहुत अच्छा टाइम आने वाला है। Full moon के आने से ही आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी आ जाएगी। आपके जो प्लान है जो वर्क नहीं कर रहे थे वो वर्क करने लगेंगे। आपके पार्टनर को भी आप अट्रैक्ट कर रहे हो, तो ओवरऑल काफ़ी अच्छी चीज़ें आप अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में। कोई न्यू फेज शुरू होने वाला है आपकी ज़िंदगी में जिसमें आपको ब्राइटनेस, सन, हैप्पीनेस ही मिलेगी। ये अकेलेपन से भी हो सकता है कि आपको छुटकारा मिल जाए, because एक तो मैरिज प्रपोजल भी आते हुए दिख रहा है और ओवरऑल अगर मैरिज नहीं है तो फिर आपके पार्टनर तो आपके पास मुझे आते हुए दिख रहे हैं, कुछ ना कुछ एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं, बट आपको let go करना सीखना पड़ेगा कुछ चीज़ों को। ये इत-, इतना आप करना सीखिए। बाकी तो Full moon के आने से आपकी ज़िंदगी में मुझे तो बहुत ज़्यादा अबंडेंस आती हुई दिख रही है, जॉय आते हुए दिख रहा है, हैप्पीनेस आते हुए दिख रही है, ठीक है। और देख लेते हैं आपके लिए क्या है यहाँ से। पेशेंस डिवाइन कह रहे हैं आपसे, थोड़ा सा पेशेंस रख लीजिए आप।
क्योंकि पेशेंस जहाँ इतना रखा है, अगर डिवाइन थोड़ा और रखने के लिए कह रहे हैं तो आपको इसमें बुरा नहीं मानना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि आपको आपको एंड में कुछ अच्छा ही दे रहे हैं, ठीक है। ये रोमांस का दरवाज़ा तो खुलेगा आपकी लाइफ में, नंबर थर्टी थ्री, इसके चांसेस हैं कि ये दरवाज़ा खुलेगा आपकी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में रोमांस आएगा, आप एक न्यू फेज में एंटर कर जाएंगे। And the thinking woman, guys ज़्यादा आप ओवर थिंकिंग ना कीजिए, खुद को इस ओवर थिंकिंग की बीमारी से बचाइए, यहाँ से खुद को निकालिए बाहर, ठीक है। गॉडेस ऑफ द मून, देखो गॉडेस ऑफ द मून आपके साथ हैं, तो आपकी ज़िंदगी में पीस, harmony, लाइट आएगा, ठीक है। बहुत रिलैक्स आप फील करेंगे। आर्केंजल यूरियल भी आपके साथ हैं, जो आपके सेवेंथ चाक्रा पर काम करवाएंगे आपसे, और आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में विजडम आएगा और ज़्यादा समझदारी आएगी, मैच्योर हो जाएंगे आप और ज़्यादा। And we have door to personal healing and happiness. अपनी हीलिंग और हैप्पीनेस पर ही काम कीजिए विदाउट एनी कंसर्न, और uh, जितना हो सके पॉजिटिविटी के साथ एफर्मेशंस बोलते रहिए, यही आपको हील करने में मदद करेगी, बिकॉज हार्डवर्क तो आप कर ही रहे हैं, ये चीज़ तो दिख ही रही है यहाँ पर। आर्केंजल राफेल भी आपके साथ हैं, जो कि आपके हार्ट चक्रा पर काम करवाएंगे आपसे, ठीक है। तो आपका हार्ट चक्रा, आपका क्राउन चक्रा भी बैलेंस हो जाएगा और ओवरऑल आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आ जाएगी। यहाँ से देख लेते हैं अब क्या एडवाइस आएगी आपके लिए। ओ wow, believe in the impossible. तो आपको इम्पॉसिबल पर बिलीव करना है। ब्लू मून, सुपर मून है ये, Full moon है। आप बिल्कुल बिलीव कीजिए इम्पॉसिबल पर, बिकॉज जितना जो मिलना है गाइस वो तो मिलके ही रहेगा ना, वो क्यों दूर दूर जाएगा आपसे। जो मिलेगा, जो जो लिखा है आपके भाग्य में वो तो पहुंचेगा आप तक। Oh my god, oh guys, can you see this? Surrender card आपने सेलेक्ट करा और देखो डिवाइन ने क्या आंसर दिया है। Full moon, surrender to the divine. Wow, मुझे लगता है यहाँ एंजल हैं अभी जो आपको अच्छे से गाइड कर रहे हैं। हमेशा अच्छे से ही करते हैं, बट ये रीडिंग कुछ ज़्यादा ही स्पेशल हो गई है। टेंशन फ्री हो जाओ गाइस, बिल्कुल टेंशन फ्री। आप इनके चाइल्ड है ना डिवाइन के, तो वो आपकी सारी प्रॉब्लम दूर कर देंगे। सरेंडर कर दो, उन्हीं को बोलो जो भी हो रहा है आपकी ज़िंदगी में, आप डिवाइन को बोलो, क्योंकि आपने तो काफ़ी मेहनत कर कर दी है। अब कुछ चीज़ें जो आपके कंट्रोल में नहीं है, ठीक है, जैसे कि वो मैरिड लाइफ भी बताई मैंने कि आपके कंट्रोल में नहीं है, तो आप सरेंडर कर दीजिए। आप बिल्कुल डिवाइन को बोलिए कि आपकी ज़िंदगी में वही अच्छा करेंगे, जैसा करेंगे वही करेंगे और आपको इंसाफ देंगे। सरेंडर कर दीजिए अपना सारा कंसर्न डिवाइन पर और बिलीव कीजिए इम्पॉसिबल पर, क्योंकि जो इम्पॉसिबल होता है ना, उसको पॉसिबल डिवाइन ही बनाते हैं। तो आपको बिलीव करना है कि आपकी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो टेंशन आप बिल्कुल ना लें, टेंशन वाली कोई बात नहीं है जब डिवाइन आपके साथ हैं तो। This is your reading guys, I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही guys, bye, take care. Hello group number two, तो जिन्होंने भी पाइल टू सिलेक्ट करा है देख लेते हैं आपके लिए Full moon क्या लेकर आ रहा है आपके लिए आपकी लाइफ में। सबसे पहले मैसेज पढ़ते हैं इसके पीछे जो लिखा है, dreams, dreams. The universe speaks to you through your dreams. तो यूनिवर्स आपसे ड्रीम्स के थ्रू बात कर रहे हैं, आपके सपनों में आपको कुछ ना कुछ बता रहे हैं और जो भी बता रहे हैं आपको ट्रस्ट करना चाहिए उस बात पर, ठीक है। तो universe speaks to you through your dreams, इसका मतलब है या तो आपको अब ऐसे सपने आएँगे जहाँ पर, अ, you-, universe आपसे बात करेंगे, या फिर ऐसा हो चुका है कि आपको ऐसे सपने आ चुके हैं कि उन्होंने आपसे बात कर ली है, आपको कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट बता दिया है आपके सपने में। तो अब जो वो आपको बताकर, अ, बता दिया है या जो भी बता रहे हैं वो कॉन्टिन्यूसली आपको आपके ड्रीम्स के थ्रू, तो आपको उन पर बिलीव करना शुरू कर देना चाहिए। अब गाइस अपने ड्रीम्स में जो भी भगवान आपको अगर दर्शन दे रहे हैं या फिर आपको कुछ भी बता रहे हैं, कुछ भी आपके, अ, पर्पस से रिलेटेड अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन मिल रही है तो आपको बिलीव करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि कुछ, अ, चीज़ें हमें ड्रीम में दिख जाती हैं और वो फ्यूचर में पूरी भी होती हैं, ऐसा होता है, ठीक है। तो प्लीज़ आप अपने ड्रीम्स पर ट्रस्ट कीजिए और जो बहुत इंपॉर्टेंट ड्रीम्स आपको आए हैं, ठीक है, आपके पर्पस से रिलेटेड, उन्हें भूलना नहीं है आप, और ना किसी को बताना, लेकिन भूलना नहीं है उनको। आपको हमेशा याद रखना है कि यूनिवर्स आपको ड्रीम में ऐसे बताकर गए हैं तो वो पूरी बात होगी, हंड्रेड परसेंट होगी। और चाहे तो आप अपने ड्रीम में जो भी आप देख रहे हैं, समझ रहे हैं, उनसे रिलेटेड आप एफर्मेशंस बोल सकते हैं कि मेरा ये सपना पूरा हो रहा है और मुझे जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वो बिल्कुल सच है, ठीक है। इस तरीके से आप बोल सकते हैं, तो आपके लिए ये सही रहेगा। चलिए अब मैं आपके लिए टैरो से पता लगाती हूँ कि ये Full moon आपकी ज़िंदगी में क्या-क्या लेकर आएँगे जिससे कि आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो जो भी आएगा देख लेते हैं। गाइस एक चीज़ मुझे और इस मैसेज, इस कार्ड से पता लग पा रही है, क्योंकि यूनिवर्स आपसे ड्रीम में बात कर रहे हैं तो आप बहुत इंट्यूटिव पर्सन हो और बहुत रेयर ही ऐसे पर्सन होते हैं जो ड्रीम में यूनिवर्स से बात करते हैं, या फिर यूनिवर्स किसी भी तरीके से आप, आप तक अपनी अगर आवाज़ पहुंचा रहे हैं ना, कुछ भी आपको बता पा रहे हैं, तो आप बहुत इंट्यूटिव हो और डिवाइन के बहुत क्लोज हो, आपका दिल बहुत साफ है। ये मुझे वाइब्स मिल रही है आपसे। चलिए अब मैसेज में देख, यहाँ पर देख लेते हैं रीडिंग में आपके लिए क्या आएगा आगे, Full moon क्या लेकर आएगा आपकी ज़िंदगी में।
King of swords, yes, clarity मिली है क्योंकि ड्रीम में बातें हो गई हैं यूनिवर्स के साथ, डिवाइन के साथ। अच्छा, अब ऐसा नहीं है कि यूनिवर्स, अम, कैसे भी बता सकते हैं वो, वो कुछ भी, लेकिन कुछ ऐसी बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन या तो मिलेगी या मिल चुकी है, या फिर ऑफन आपको सेम ड्रीम आते हैं। Knight of cups, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpion, Pisces, again Cancer, Scorpion, Pisces. Oh wow, we have, we have Two of Wands, we have the Sun card here. एक कार्ड अभी और लेंगे, and we have Four of Cups. ठीक है, यहाँ से है एट ऑफ कप्स। ओके, अभी कुछ कार्ड यहाँ से भी ले लेते हैं, फिर मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ। Wow, Ace of Pentacles, this is a miracle which is going to be happen very soon in your life, maybe full moon के दिन। Wow, we have couple, King of Swords, Queen of Swords, और हमारे पास टेन ऑफ कप्स भी है। Okay, interesting one. The moon, moon card is here, और हम full moon पर ही रीडिंग कर रहे हैं ना। ओके, टू ऑफ व्हील्स मतलब two of pentacles, 22 master number. Oh wow, we have six of cups. चलिए ये वाला कार्ड अपने आप आएगा। अ, यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भी आ गई हैं, तो यहाँ पर दो क्वीन हैं और यहाँ, यहाँ पर है सेवन ऑफ व्हील्स, यानी कि सेवन ऑफ पेंटिकल्स। ओके, देखिए गाइज, अगर मैं बताऊं आपको तो आपकी लव लाइफ अभी थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा नहीं, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। और आपको सच में नीड की ज़रूरत है, मतलब आप सॉरी नीड नहीं, हेल्प की ज़रूरत है। You need help. किसकी हेल्प चाहिए आपको? आपको सच में यूनिवर्स की हेल्प चाहिए और यूनिवर्स अपनी हेल्प भी भेज रहे हैं आपको। हो सकता है करंट, अ, सिनेरियो कुछ ऐसा है आपकी ज़िंदगी में जो आपको बहुत डिस्टर्ब भी कर सकता है, ठीक है, आपको काफ़ी हद तक डिस्टर्ब कर सकता है, इसलिए यूनिवर्स चाहते नहीं है कि आप डिस्टर्ब हों, तो वो कुछ ना कुछ फ्यूचर में जो होने वाला है वो पहले ही आपको बता रहे हैं आपके ड्रीम्स में आकर, ताकि आप पैनिक ना हो, आप विश्वास ना खोएं और आप अपना काम बराबर करते रहें। मैं यहाँ साइन बता देती हूँ आपको। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्ग साइन है वो है Cancer, Scorpio and Pisces. Cancer और लियो तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। इसके बाद है यहाँ पर टॉरस, विर्गो एंड कैप्रिकॉन, और यहाँ पर या Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo and Capricorn, Cancer, Scorpion, Pisces. यहाँ पे लियो ही दिख रहा है मुझे फायर साइन में से, ठीक है गाइज। यस, जैसे कि मैंने बताया कि आपकी जो सिचुएशन है लव लाइफ वो बहुत ज़्यादा स्टक है, अभी कॉम्प्लिकेटेड बन गई है और आप ना आप डिले भी काफ़ी देख चुके हैं अपनी लव लाइफ में, जो कि एक नॉर्मल इंसान इतना डिले या इतना ज़्यादा पेशेंस नहीं रख सकता। लेकिन फिर भी यूनिवर्स क्योंकि आपके साथ हैं, यूनिवर्स आपको पॉजिटिव साइंस भेजते हैं, इसीलिए आप अपना विश्वास बना पा रहे हो। आपकी ज़िंदगी में आपके इस कनेक्शन में थर्ड पार्टीज़ आती जा रही हैं, मतलब आ रही हैं जा रही हैं आ रही हैं जा रही हैं, ऐसे लगा हुआ है। और ऐसे में सब्र रखना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। लेकिन आपका क्योंकि इस पर्सन के साथ एक पास्ट लाइफ कनेक्शन है, आप जन्मों जन्मों के साथ ही रहे हैं, इसीलिए आप गिव अप नहीं करना चाहते हैं और ना ही आप कर पाएंगे, ठीक है। जैसे आप गिव अप नहीं कर सकते वैसे ही आपके पार्टनर भी आपको भूलेंगे नहीं, भले ही चाहे इसकी ज़िंदगी में कोई भी आ जाए, लेकिन कंपैटिबिलिटी है इसकी सिर्फ और सिर्फ आपके साथ है। तो अभी का जो सिनेरियो है मुझे लगता है कि टोटली आपके आउट ऑफ कंट्रोल है और ऐसे में अगर यूनिवर्स की हेल्प आपको नहीं मिली तो आप बहुत हद तक पैनिक हो सकते हैं, स्ट्रेस ले ले सक सकते हैं, ठीक है। इसलिए यूनिवर्स आपको ड्रीम्स के थ्रू बात करेंगे आपसे, ठीक है। हो सकता है Full moon के टाइम पर भी आपको बहुत मेजर ड्रीम आ जाए और आपको कुछ इंपॉर्टेंट पता चलेगा। तो अभी ड्रीम जो भी आ रहा है आपके पर्पस से रिलेटेड या आपकी लव लाइफ से रिलेटेड, उनको आपको भूलना नहीं है और हमेशा याद रखना है, क्योंकि अगर आप उन ड्रीम्स को भूल गए तो हो सकता है जो चीज़ें यूनिवर्स ने आपको बताई है, आप आप अगर उनको भूल गए तो हो सकता है कि उनमें डिले आ जाए, ठीक है। इसलिए याद रखना है और किसी के भी साथ अपने ड्रीम्स आपको शेयर नहीं करने हैं। फिलहाल तो Full moon के आने से आपकी ज़िंदगी में काफ़ी पॉजिटिविटी आ रही है, गुड एनर्जी आपको मिलेगी, एक डिसीजन आप ले पाएंगे। आपकी लव लाइफ जिस तरीके से स्टक है लेकिन विश्वास आपका बढ़ जाएगा। पर्सन जो आपके हैं उनके साथ आपकी जो मेमोरीज़ हैं, ठीक है, आ, हो सकता है कि आपके पर्सन उन मेमोरीज़ को आ, याद करेंगे, आपको याद करेंगे। यहाँ पर टेन ऑफ कप्स का कार्ड है। ये पर्सन चाहते हैं आपके साथ फैमिली बनाएं, आपके साथ घर बनाएं, लेकिन इस चीज़ में इस पर्सन को लगता है कि डिले है, डिले है गाइज, आपकी आपकी लव लाइफ में डिले है। इवन यहाँ पर आपके पर्सन में में काफ़ी डिसेप्शन भी है। धोखा तो वो नहीं दे रहे हैं लेकिन फिर भी वो काफ़ी सारी चीज़ें ना छुपा रहे हैं, अपने अपनी भलाई के लिए छुपा रहे हैं आपसे, ताकि उन पर कोई उंगली ना उठाए, उन पर कोई आंच ना आ जाए। तो अपनी बेनिफिट के लिए, अपनी हैप्पीनेस के लिए वो आपसे बहुत सारी चीज़ें छुपा रहे हैं।
एक स्ट्रेटजी सी बना ली है कि देखिए अभी का जो भी सिनेरियो है ना, आपके पर्सन ज़्यादा कंसर्न नहीं रखते हैं आपके लिए, लेकिन एक अटैचमेंट होने की वजह से वो आपके साथ अभी you know telepathically close हो सकते हैं। लेकिन अभी तो फ़िलहाल डिसेप्शन दिख रहा है, आपके पार्टनर को अभी काफ़ी हीलिंग की ज़रूरत है, ठीक है। लेकिन वही है ना कि यूनिवर्स इस कनेक्शन में बहुत मेजर मेजर रोल प्ले कर रहे हैं, तो इसी वजह से आप दोनों काफ़ी पॉजिटिव रह पा रहे हो। तो जो भी होगा Full moon पर काफ़ी एनर्जी बदलेगी, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी आएगी इस कनेक्शन में। मुझे यहाँ पे अभी आपके वर्क से रिलेटेड कोई कार्ड ही नहीं दिखा, तो जो मैं वर्क के लिए बोल दूँ, हो सकता है कि आपका मेजर क्वेश्चन सिर्फ आपकी लव लाइफ के लिए ही है, लेकिन यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। और अगर मैं वर्क के लिए कुछ बताऊँ बताऊँ भी आपको तो यस, क्वीन ऑफ सोर्ड्स और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स आए हैं, तो इसका मतलब है कि आपको देखो विजडम मिल रहा है, नॉलेज मिल रही है, आप बहुत क्रिएटिव हैं, आप बहुत इंट्यूटिव हैं। इसी के साथ साथ आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ यानी कि अपनी वर्क लाइफ में भी काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। अगर आपकी वर्क में आप लॉस फील कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि Full moon आपको काफ़ी सारी ब्लेसिंग्स देकर जाएगा, जिससे कि आपकी आपके करियर में भी काफ़ी अच्छा आप कर पाएंगे। इनकम वगैरह में अगर लॉस देख रहे हो तो वो चीज़ें रिकवर होने के चांसेस हैं, ठीक है, ऐसा मैं देख रही हूँ। लेकिन यस गाइस, आपकी लव लाइफ में थोड़ा डिले है और इस डिले में यूनिवर्स आपके साथ हैं, ड्रीम्स के थ्रू बातें कर रहे हैं। सो टेंशन ना लीजिए because सन कार्ड यहाँ है और आप देख सकते हैं मैं क्यों भी बोल रही हूँ कि आप एक डिवाइन कनेक्शन में, सन और मून दोनों यहाँ पर हैं, यिंग और यांग की एनर्जी यहाँ पर है। तो क्लियर मैं कह सकती हूँ कि आपकी जर्नी टफ है, कॉम्प्लिकेटेड है। यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन भी आ, आ चुकी है, लेकिन फिर भी मैं बता रही हूँ आपका कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है। ये कनेक्शन में आपको सक्सेस मिलेगा मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा डिले आपको फेस करना पड़ रहा है। ये डिले ना आपकी लाइफ में सारे जो भी अनसॉल्व पैटर्न है ना उनको सॉल्व कर देगा। ट्रस्ट कीजिए प्रोसेस पर, बिल्कुल टेंशन ना ली ना लें और पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ें। डिवाइन सब देख रहे हैं, सब सुन रहे हैं, वो जो करेंगे आप सभी की भलाई के लिए करेंगे, ठीक है। आप नहीं मूव ऑन कर पा रहे तो भाई डिवाइन ही तो आपको सपोर्ट कर रहे हैं कि आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं इस कनेक्शन में, आप इस कनेक्शन पर विश्वास कर रहे हैं और वो और, और खुद यूनिवर्स आपको ड्रीम्स में आके बातें बता रहे हैं, तो आप टेंशन ना लें बिल्कुल भी, अपने काम करते रहिए और इस डिले की वजह से परेशान मत होना, क्योंकि हो सकता है ये डिले इसीलिए है कि आप बहुत सारे पैटर्न सॉल्व करने वाले हैं, बहुत सारी अचीवमेंट और हासिल करने वाले हैं, तो परेशान मत होना बिल्कुल भी, ओके। चलिए अब यहाँ से कुछ कार्ड्स देख लेते हैं क्या आएगा आपके लिए। हाँ, डोर टू रोमांस, ये पाइल वन में भी था। ये रोमांस आएगा आपकी लाइफ में, लेकिन थोड़ा सा डिले है गाइस यहाँ पर, ठीक है। तो इस डिले की वजह से ना पर परेशान नहीं होना आपको, बिल्कुल भी नहीं होना। वाह, डोर टू वैल्यू, रोमांस और वैल्यू, ये मनी आप दोनों ही अट्रैक्ट कर रहे हैं।
दोनों आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। पैसा भी आएगा आपकी ज़िंदगी में, प्यार भी आएगा। आर्केंजल कैम्यूल, आर्केंजल कैम्यूल आपके साथ हैं, पॉजिटिविटी लेकर आ रहे हैं आपकी लाइफ में, खुशियाँ लेकर आ रहे हैं। आप किसी और को देखकर जेलसी फील ना करें कि सबकी लाइफ में तो अच्छा हो रहा है, सब आगे बढ़ रहे हैं, मेरी ज़िंदगी में क्यों नहीं हो रहा है। इस तरह की थिंकिंग आपको नहीं रखनी है। आर्केंजल यूरियल आपके साथ हैं, आप इतने समझदार हैं, आर्केंजल यूरियल का सपोर्ट है, तो इस तरह की बातें आपको नहीं करनी है, आपको रोकना है। यस, आपके लाइफ में <laughs> आपके ट्विन फ्लेम हैं और आपने उनको अपना दिल दिया हुआ है, तो ट्रस्ट कीजिए, यूनिवर्स इस प्रोसेस में आपके साथ हैं, वो आपको सक्सेस दिलाएंगे। ठीक है, यहाँ से भी देखो आर्केंजल गैब्रियल आपके साथ हैं, इतने सारे आर्केंजल्स आपके साथ हैं, तो टेंशन वाली बात होनी नहीं चाहिए। इवन यस, आपकी ये जर्नी बहुत टफ है, लेकिन यूनिवर्स का साथ भी है। यूनिवर्स का साथ हर किसी को मिलता नहीं है ना, आप यूनिक हैं। Prosperity lies ahead, new moon in Taurus. What do you need to release? अब आप देखिए आपको क्या रिलीज करना है। अपनी प्रॉस्पेरिटीज पर ध्यान रखिए, अपने सक्सेस को अच्छा, अपने सक्सेस को अचीव कीजिए लाइफ में। होल्ड योर विजन, और जो भी आपको सपने आ रहे हैं या जो भी विजन्स आप देख पा रहे हैं या कुछ भी आपकी इंट्यूशन आपको गाइड कर रही है, मैंने कहा ना उसको भूलना नहीं है आपको और किसी को बताना भी नहीं है। गाइज, ये किसी को नहीं बताना अपने ड्रीम्स, जो भी आपको ड्रीम दिख रहे हैं ना, आपको किसी के भी साथ शेयर नहीं करने हैं। जो आपको लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी के साथ शेयर नहीं करने हैं। ये मैंने पाइल वन में नहीं किया था, बट मैं यहाँ पर कर रही हूँ। मैं आपके लिए यहाँ से कुछ guidance लेकर आना चाहूँगी क्योंकि मुझे लगता है आपको ज़रूरत है। तो देख लेते हैं यहाँ से। ओ, आ गया हमारे पास। Stay connected within, stay connected within, connect with the divine in you. Sit quietly, close your eyes and calm your mind. You will get answer to all your troubling questions. Yes guys, आपको बिल्कुल अपने आप को ना, अप, आपके अंदर के जो डिवाइन है उसके साथ, उनके साथ आपको आप खुद को कनेक्ट करना है। ठीक है, खुद के डिवाइन, खुद की डिविनिटी के साथ आपको खुद को कनेक्ट करना है। शांति से आपको बैठना है, अपनी आंखें बंद करनी है, अपने माइंड को बिल्कुल रिलैक्स फील कराना है। And you will get all your troubling questions. जो भी क्वेश्चंस जो आपको बहुत परेशान करते हैं, आपको इरिटेट करते हैं, उन सब के आंसर्स आपको मिल सकते हैं अगर आप ये एक्सरसाइज करते हैं तो। खुद से कनेक्ट होइए, खुद को पहचानिए। दैट तभी यहाँ पर डिले है, ये डिले ख़त्म हो जाएगा अगर आपने खुद को पहचान लिया तो।
मुझे तो लगता है कि आप काफ़ी इंट्यूटिव पर्सन हैं, तो आपकी जर्नी टफ है, लेकिन डिवाइन का सपोर्ट आपके पास मुझे पूरा पूरा दिख रहा है। तो रिलैक्स मैनर में अपने काम कीजिए और मैनिफेस्ट करते रहिए। Full moon के आने से आपकी लाइफ में काफ़ी चेंजेस आ जाएंगे और आप खुद देखेंगे कि आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मिल गए हैं। This is your reading guys, I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।